नमस्कार दोस्तों, भारत के संवैधानिक विकास के अंतर्गत आज ये दूसरा लेक्चर है और इससे पहले हमने कंपनी का शासन पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे ताज का शासन। तो दोस्तों, ताज के शासन के अंतर्गत जो पहला अधिनियम है वो है अट्ठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम। इससे पहले हमने देखा कि विभिन्न प्रकार के एक्ट कंपनी को कंट्रोल करने के लिए समय-समय पर पारित हुए थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब ब्रिटिश सरकार को ये लगने लगा कि कहीं ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से हमारे हाथ से भारत जैसा देश कहीं निकल रहा है या निकल ना जाए, उसने इसे कंट्रोल करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी को हटाकर खुद सत्ता पर काबिज हो जाते हैं। ठीक है, और इस एक्ट के तहत जो कुछ विशेष प्रावधान हुए उसमें हम पढ़ेंगे, जैसे कि जो शासन था वो ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश राजशाही यानी कि ताज का शासन या क्राउन का शासन इनके हाथ में आ गया। अब भारत का शासन महारानी विक्टोरिया के हाथ में था। दोस्तों, गवर्नर जनरल का नाम हटाकर अब वायसराय कर दिया गया और प्रथम वायसराय कौन बना? लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, अब जब वायसराय ये ब्रिटिश ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि होता था। इस एक्ट के तहत मुगल सम्राट का पद भी समाप्त कर दिया गया और उसे पेंशनधारी बना दिया गया। दोस्तों, जब ईस्ट इंडिया कंपनी ही समाप्त हो गई तो उसके द्वारा लागू जो द्वैध शासन था उसको भी क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया और एक नया पद यानी कि भारत सचिव का पद सृजित किया गया जिसको प्रशासन की पूर्ण शक्ति थी। ये सचिव ब्रिटिश कैबिनेट के सदस्य होते थे। भारत सचिव की सहायता हेतु पंद्रह सदस्यीय परिषद का गठन किया गया। दोस्तों, दो सदस्य थे, एक होता है भारत सचिव और एक वायसराय। ये भारत सचिव ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी था, जबकि वायसराय ये भारत में इनका प्रतिनिधि था ब्रिटिश गवर्नमेंट का। इसके बाद दोस्तों अगला अधिनियम आएगा अठारह सौ इकसठ का भारत परिषद अधिनियम। इसके तहत वायसराय के कार्यकारी परिषद का विस्तार किया गया। ये गवर्नर जनरल नहीं है, वायसराय कर लेना। वायसराय के कार्यकारी परिषद का विस्तार किया गया तथा वायसराय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई और सती प्रथा का अंत भी इसी एक्ट के तहत किया गया। इसके बाद दोस्तों अगला एक्ट है अठारह सौ तिहत्तर का अधिनियम। इसके तहत ईस्ट इंडिया कंपनी को किसी भी समय भंग किया जा सकता था और 1 जनवरी अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी को ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग कर दिया गया। ये छोटे मोटे एक्ट थे दोस्तों, इसमें से एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है। इसके बाद अठारह सौ छिहत्तर का शाही उपाधि अधिनियम आएगा।
इसमें 28 अप्रैल 1876 को महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित किया गया। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण एक्ट है दोस्तों वो है अठारह का भारत परिषद अधिनियम। इस एक्ट के तहत दोस्तों निर्वाचन पद्धति की शुरुआत हुई, यानी कि अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली। लेकिन दोस्तों इसमें कहीं पर भी चुनाव शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है अधिनियम में। इसमें केवल नामांकन की प्रक्रिया कहा गया था। इस एक्ट के तहत विधानमंडल के सदस्य केंद्रीय विधानमंडल के पाँच सदस्यों का निर्वाचन कर सकते थे तथा राजस्व पर बहस भी कर सकते थे, परंतु बजट पर मत देने का अधिकार इन्हें नहीं था। इस प्रकार शासन संबंधी अधिकार भारतीयों को केवल नाम मात्र के लिए ही प्राप्त हुए। इसके बाद दोस्तों अगला जो अधिनियम है वो है 1909 का भारत परिषद अधिनियम, जिसे हम मार्ले मिंटो सुधार भी कहते हैं। लॉर्ड मिंटो दोस्तों भारत सचिव था और लॉर्ड सॉरी लॉर्ड मानले भारत सचिव और लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय थे। ये भारत सचिव कौन होते थे? ब्रिटिश के संसद के प्रति उत्तरदायी होते थे और जो भारत का वायसराय था ये इनका भारत में प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि करता था, प्रतिनिधित्व था ब्रिटिश सरकार का, ठीक है। और इस एक्ट की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है कि मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र लागू हुआ, यानी कि इसके तहत मुस्लिमों का चुनाव, मुस्लिम सदस्यों का चुनाव केवल मुस्लिम मतदाता ही करेंगे, ठीक। और इसलिए लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक भी कहा जाता है। पहली बार भारतीयों के लिए वायसराय और गवर्नर के कार्यकारिणी परिषद में नियुक्ति के प्रावधान किए गए और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय के कार्यपालिका से प्रथम सदस्य बने। इसके बाद दोस्तों अगला अधिनियम है 1919 का भारत शासन अधिनियम, जिसको मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। मांटेग्यू ये भारत सचिव थे और चेम्सफोर्ड ये वायसराय थे। इसमें क्या हुआ कि केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका यानी कि राज्य परिषद जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता था, इसकी सदस्यों की संख्या साठ थी, और दूसरा केंद्रीय विधायिका जिनका कार्यकाल तीन वर्ष था, सदस्यों की संख्या एक सौ चवालीस थी। ये लागू की गई, ठीक। और प्रांतों में द्वैत शासन, द्वैत शासन यानी कि आरक्षित और हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषयों के अंतर्गत जो मनोनीत सदस्य होते थे, जैसे वित्त है, पुलिस है, सिंचाई है, बिजली है, ये तो जो रिजर्व कैंडिडेट होंगे उनके अंतर्गत आएगा, ठीक। इसके अलावा जो हस्तांतरित विषय हैं इसमें जो निर्वाचित होते थे ये उनके अंडर में आता था, जैसे शिक्षा है, स्वास्थ्य है, स्थानीय प्रशासन है, कृषि है, उद्योग है। जो निर्वाचित होकर जाएंगे उनके हैंडओवर होता था ये शिक्षा, स्वास्थ्य, स्थानीय शासन। और जो रिजर्व होते थे उनके अंतर्गत था वित्त, पुलिस, सिंचाई, बिजली आदि। द्वैत शासन प्रणाली के जनक लियोनस कार्टियस को कहा जाता है।
और पहली बार इसमें महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया और पहली बार ही केंद्रीय को बजट को राज्य बजट से अलग और राज्य विधानसभा को अपना अलग बजट बनाने का अधिकार दिया गया। इसके बाद दोस्तों 1935 का भारत शासन अधिनियम आएगा। ये भारतीय संविधान का मूल स्रोत है। ये एक विस्तृत दस्तावेज है जिसमें 321 धाराएँ और 10 अनुसूचियाँ और 14 भाग थे। प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त किया गया और प्रांतीय स्वतंत्रता का शुभारंभ हुआ। केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली की शुरुआत हुई जो कभी लागू नहीं हो सकी। 1937 में ही संघीय न्यायालय की स्थापना हुई और संघीय न्यायालय की अंतिम शक्ति प्रिवी काउंसिल के पास यानी कि लंदन को प्राप्त थी और इसके पहले मुख्य न्यायाधीश थे सर मॉरिस ग्वेयर। मुद्रा और साख नियंत्रण के लिए आरबीआई की स्थापना की गई 1935 में और भी कई सारे प्रावधान इसमें किए गए थे। भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा स्थापित भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया। इसके द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया और बरार जो हैदराबाद का क्षेत्र है उसको मध्य प्रांत में शामिल किया गया और राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति भी इसी एक्ट के तहत प्राप्त होती है 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत। इसके बाद दोस्तों सबसे अंत में आएगा उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। इसकी विशेषताएँ क्या थी? इसे ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने घोषणा की कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा और सत्ता भारतीयों को सौंप दी जाएगी। इस पर मुस्लिम लीग ने आंदोलन किया और भारत के विभाजन की बात की। 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित किया गया और 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसको स्वीकृत किया गया। इसकी विशेषताएँ क्या थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत और पाकिस्तान नामक दो संप्रभु राष्ट्र बने। वायसराय का पद समाप्त कर दिया गया और दोनों राष्ट्रों में गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया। अंतिम वायसराय और प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। दोनों राष्ट्रों को अपना संविधान बनाने की शक्ति दी गई। जब तक नया संविधान नहीं बन जाता तब तक 1935 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा ही शासन चलाना होगा। देशी रियासतों को भारत या पाकिस्तान में सम्मिलित होने एवं खुद स्वतंत्र रहने की स्वतंत्रता दे दी गई। दोस्तों इसके बाद हम पढ़ेंगे संविधान का निर्माण। यदि हम भारत के संविधान की बात करें तो इसे हाथ से लिखा है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है क्वेश्चन, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया था। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा और लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।